Hi everyone, welcome to kitchen with Sehar. और आज जो हम बनाएंगे वो बनाएंगे homemade paneer, एकदम से सॉफ्ट बनाएंगे। paneer तो लोग बना लेते हैं लेकिन उनमें कई सारी इश्यूज़ आती है, जैसे कि paneer होते सॉफ्ट नहीं होते हैं जैसे हमें मार्केट में मिलते हैं। लेकिन हम जो होममेड बनाएंगे इसमें छोटे-छोटे कई सारे टिप्स एंड ट्रिक्स है, आप फॉलो करेंगे तो आपका जो paneer बनेगा वो एकदम बढ़िया क्वालिटी का बनेगा और एकदम से सॉफ्ट बनेगा, मार्केट से भी अच्छा बनकर तैयार होगा। तो आप वीडियो को कंप्लीट देखें, ये कोई भी स्टेप जो है वो आपसे मिस ना हो और एकदम से बढ़िया सा paneer आपका बनकर तैयार हो। तो paneer बनाने के लिए हमने सबसे पहले जो लेना है वो मिल्क लेना है। मिल्क दो किलो से ढाई किलो तक आप मिल्क लें और फुल फैट मिल्क ही लें, फुल क्रीम जो मिल्क आता है वो ही लें, वरना paneer आपकी काफ़ी कम निकलेगी। और अगर बफेलो मिल्क मिलता है तब तो बहुत ही अच्छा है। तो मैंने इसे पैन को चढ़ा दिया है ताकि दूध जो है अच्छे से बॉयल हो जाए। तो, अ, मिल्क जो हमारा जब बॉयल हो जाएगा उसके बाद फिर हम आगे का प्रोसेस करेंगे। और paneer बनाने के लिए जब हम मिल्क को डालते हैं फ्ले-, फ्लेम पे, तो उससे पहले ही उसको तैयार करने की बाकी चीज़ें जो होती है उन्हें हम पहले से ही तैयार करके हमें रख लेना है। तो देख लेते हैं क्या-क्या चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ेगी। एक ट्रे की ज़रूरत पड़ेगी जिन्हें, जिनमें हमें paneer को सेट करना है। एक छन्नी की ज़रूरत पड़ेगी, इस पर हमें paneer को सेट करना है। साथ ही एक स्ट्रेनर ये चाहिए होगा, प्लेट वगैरह भी चाहिए होगा हमें, वो मैं आपको आगे दिखाऊंगी। एक हैवी, कोई भी आपको हैवी चीज़ चाहिए होगा, तो मैंने मूसल जो होता है वो लिया है। आप एक हैवी पतीले में पानी भी करके ले सकते हैं, जिसका फ्लैट बेस होता है वैसा पानी ले सकते हैं। बेसिकली हमें वेट चाहिए होगा। साथ ही हमें जो है विनेगर, आप विनेगर से भी दूध को फाड़ सकते हैं paneer बनाने के लिए। छेना, लेमन जूस इसका भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही आप छेना का जो पानी आता है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो किसी भी मिल्क शॉप में आपको छेना का पानी मिलेगा। और जो लेमन होता है, लेमन को मैं यूजुअली अवॉइड करती हूँ क्योंकि इससे paneer बनाने के बाद जो है ना एक, अ, स्मेल जैसा रह जाता है paneer में, तो इसलिए मैं लेमन के बजाय जो है या तो छेना का पानी ऐड करें, उससे आपको बढ़िया सा soft paneer मिल जाएगा, और या फिर आप विनेगर यूज़ करें, इससे भी आपको बढ़िया क्वालिटी का paneer मिल जाएगा। बट paneer के में जो हमें विनेगर डालना है इसको हमें डायरेक्ट नहीं डालना है, बल्कि हमें इसे थोड़ा सा डाइल्यूट करके डालना है, वो मैं आपको बताती हूँ। तो एक मग ले लें, इसमें हमें आधा कप के लगभग विनेगर लेना है। आप डायरेक्ट विनेगर भी डालोगे ना तो paneer आपका जो छेना है वो फट जाएगा, लेकिन उससे आपका जो paneer है वो हार्ड बनेगा। और हम आपको बता रहे हैं soft paneer बनाने का तरीका, तो इसके लिए एकदम ख़ास ध्यान रखना कि प-, मतलब विनेगर को आपको डायरेक्ट नहीं डालना है, बल्कि इसे जितना आपको विनेगर लेना है सेम क्वांटिटी में उतना ही आपको पानी लेना है।
तो ये तो बड़ा मग है, मैंने कप के हिसाब से आधा कप विनीगर लिया है और आधा कप हम इसमें पानी ऐड करेंगे। सेम अमाउंट आपको इक्वल रेशियो रखना है। और आपको अगर लगेगा कि इसमें आपका जो दूध है वो कंप्लीट नहीं फटता है, paneer जो आप बनाते हैं, तो आप थोड़ा सा फिर आप तैयार कर लेंगे। बट मेक श्योर एक साथ बहुत ज़्यादा बनाने की ज़रूरत नहीं है। आधा कप में यूजुअली जो है दूध फट जाता है। इसे हम अच्छे से चला देते हैं और अब हम इसे एक तरफ रख लेंगे। दूध भी ऑलमोस्ट बॉयल हो गया है, ये देखें कंप्लीट होने देते हैं इसे, एक दो मिनट लगेंगे, एक बार इसे चला देते हैं। और इसे पहले हमें बॉईल करना है, लेकिन जैसे ही बॉईल होगा वैसे ही हमें विनेगर नहीं डालना है। ध्यान से सारे प्रोसेस को देखें। और छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जिससे paneer जो होता है वो उतना सॉफ्ट नहीं बन पाता है कई बार। तो छोटी छोटी चीज़ें एक दो बार आप ट्राई करेंगे तो आप बिल्कुल बढ़िया सा मार्केट स्टाइल paneer बना लेंगे। और ये देखिए इनमें हम बॉयल आने देते, जस्ट एक बॉयल की हमें ज़रूरत है, उससे ज़्यादा हमें दूध को नहीं पकाना है। बॉयल आ गया है, फ्लेम को हम स्विच ऑफ कर देंगे, फ्लेम बंद कर देना है। अभी हमें यहाँ पे इस स्टेज पे विनेगर ऐड नहीं करना है, बल्कि हमें बस एक मिनट के लिए तीस सेकंड से एक मिनट हम इसे चलाएंगे ताकि इसका जो बहुत ज़्यादा हीटेड है ना मिल्क, उसका हीट थोड़ा सा कम हो जाए, थोड़ा सा सेटल होने देते हैं और एक बार चला लेते हैं ताकि इसमें छाली ऊपर जो है मलाई वो सब ना पड़े। एक मिनट हो गया है, एक मिनट के बाद अब हम इसमें विनेगर डालेंगे और इसे एक बार चलाएंगे। इससे भी आपका जो छेना जो निकलेगा ना एकदम से सॉफ्ट निकलेगा। जब आप एक मिनट छोड़ देते हैं ना तो एकदम छेना सॉफ्ट निकलता है। छोटी छोटी टिप्स हैं जिसे आप फॉलो करके एक बार ज़रूर देखिए कि paneer आपको किस तरीके का बनता है। तो ये देखिए ये कंप्लीट नहीं फटा है जितना होना चाहिए, छेना और पानी एकदम अलग होना चाहिए। तो हम थोड़ा सा मैंने पानी लिया था और थोड़ा सा हमने उसमें विनेगर ऐड कर दिया है। अब हम इसमें डाल देते हैं और एक बार चला लेते हैं। ये देखिए ये बिल्कुल ही छेना और पानी जो है एकदम अलग हो गया है। तो और ज़्यादा अब हम इसमें विनेगर का कुछ भी अब हम ऐड नहीं करेंगे और अब हम इसे छान लेना है हमें। तो एक पतीला हमने ले लिया है जो आता है और इसमें एक हम रुमाल जो है या किचन टॉवेल जो होता है वो हमने बिछा लिया है एकदम और इसमें हम इसमें सारे इसको निचोड़ लेंगे, पानी को निकाल लेंगे। ये प्रोसेस आप काफ़ी ध्यान से देखें, ये प्रोसेस काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है। ये जो छेना का पानी है देखें, इसे आप चाहें तो स्टोर कर सकते हैं एक दो दिन के लिए आप स्लैब पे रख लें, उसके बाद आप उसे फ्रिज में रख सकते हैं और फाड़ने के नेक्स्ट टाइम paneer काम आएगा। अच्छा, अब हम इसमें प्लेन पानी डालेंगे, नॉर्मल पानी, ताकि विनेगर का जो कुछ भी फ्लेवर है, स्मेल है, वो चला जाए। तो हम इसे एक दो पानी से धो लेंगे इस तरीके से। फ्रिज का पानी बिल्कुल नहीं डालना, नॉर्मल टेम्परेचर का पानी डालना है। मतलब छेना हमारा एकदम से ठंडा नहीं हो जाना चाहिए। बस इससे थोड़ा एक दो बार हम लोग हल्के हल्के हाथों से धो लेंगे तो इसमें से विनेगर का, और विनेगर हमने पानी डाल के डाइल्यूट करके डाला तो उसका कोई स्मेल नहीं आएगा और एकदम से निकल जाएगा। और इस तरीके से देखिए हल्के हाथों से प्रेस करते हुए हमें इन्हें धो लेना है। और छेना जो है वो हल्का गर्म सुसुम जो है वो होना चाहिए, गर्म होना चाहिए। और ये देखिए अब हम इसे इस तरीके से हमने एक पोटली जैसी बना ली है, बट ये नहीं हो कि सारा पानी आप निचोड़ के निकाल दें, उससे भी आपका पनीर काफ़ी हार्ड हो जाएगा और एकदम सूखा जैसा ड्राई हो जाएगा। तो अब हम इस पर एक प्लेट डाल देते हैं इस तरीके से, या इस तरीके से मैंने डाला, जिस तरीके से भी डालें आपको एक हेवी वेट डालना है। तो मैंने तो ये हेवी वेट लिया है, आप चाहे तो एक पतीले में पानी डाल लें और उसको एक घंटे तक हमें इसे छोड़ देना है। तो एक घंटे के लिए मैंने उसे छोड़ दिया था। एक से डेढ़ घंटे में आपका पनीर जितना हैवी रहेगा ना वेट, उतना अच्छे से पनीर आपका सेटल करता है। इस बात का ख़ास ध्यान रखें, वेट सही नहीं पड़ेगा तो वो थोड़ा फटा फटा जैसा रहेगा, सेटल नहीं सही होगा। तो ये देखिए कितना बेहतरीन तरीके से ये सेटल्ड हो गया पनीर और एकदम से सॉफ्ट है। अब हमें एक लास्ट प्रोसेस करना है। एक बाउल में हम फ्रिज का जो चिल्ड वाटर होता है वो ले लेते हैं। उसमें हम पनीर को एक मिनट के लिए रखेंगे, ज़्यादा देर नहीं रखना है। इससे क्या होगा कि पनीर ज़्यादा देर तक सॉफ्ट रहेगा और मतलब एकदम बढ़िया सा हमारा पनीर जो है बन के तैयार होगा। और उसमें अगर दूध का, मिल्क का कुछ भी ये होता है ना अंश, तो वो निकल जाता है। और ये देखिए कितना बढ़िया सा पनीर क्वालिटी में बहुत ही अच्छा है, खाइएगा तब आपको पता चलेगा। और homemade paneer बनाना तो काफ़ी इजी है। मैं आपको इसे कट करके भी दिखाती हूँ। ये देखिए ये अंदर से कितना बढ़िया बना है। और मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आपको जब भी पनीर बनाना हो ना, आप घर में बनाएं, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, कोई झमेला नहीं है। और मार्केट में जो हमारा पनीर बनता है, पनीर मिलता है, तो कई बार आप देखेंगे कि उस काफ़ी क्वालिटी इशू आती है।
इससे बेटर है कि हम घर में ही बनाएं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें। पनीर बनाते समय इन छोटी-छोटी जो टिप्स हैं उन्हें ज़रूर फॉलो करें, आपका भी पनीर काफ़ी अच्छा बनेगा।